Friends, welcome back to our channel Balraj Trading Tech. So guys, आज के इस वीडियो में हम nifty bank and nifty 50 का एनालिसिस करने वाले हैं कल के लिए। सो, आज तो budget का दिन रहा है, लेकिन आज के budget के दिन पे भी हम लोगों को कोई अच्छा सा मार्केट में मोमेंटम देखने को नहीं मिला है। ठीक है, nifty बैंक में हम लोग एक डबल टॉप को देख रहे हैं, बट उसका मोमेंटम आ नहीं पा रहा अच्छे से। जिस तरह से मार्केट में सेलिंग आना बनता है उस तरह से मार्केट सेलिंग नहीं कर रहा है। इतने रेंज में बिल्कुल ट्रैपिंग एरिया रहेगा। इतना जो एरिया है ये nifty बैंक का ट्रैपिंग एरिया है, जहाँ पे आप 51,200 से 53,200 इतना जो एरिया है ये ट्रैपिंग वाला एरिया है, इसमें नो मोमेंटम चल रहा है। ठीक है, 2000 पॉइंट का ये रेंज है, बट स्टिल यहाँ पे मोमेंटम हो नहीं रहा है। थोड़ा ऊपर जाता है तो एक आध दिन में ही 500 पॉइंट जाता है, उसके बाद में फिर अगले दिन वही साइडवेज बिता देता है, फिर दूसरे दिन मार्केट थोड़ा बहुत चलने की कोशिश करता है, फिर मार्केट रुक जाता है। इस तरह से मार्केट अभी हम लोगों को चलते हुए देखने को मिल रहे हैं। इस रेंज का एक्सपेक्टेशन था कि budget तक, budget के डे के दिन कुछ होना चाहिए। इंटरिम budget का अगर हम बात करेंगे तो इंटरिम budget में सेम budget डे पर मोमेंटम नहीं हुआ था, बस उस, उसके अगले दिन में मार्केट ने मोमेंटम किया था। सो आज भी budget का दिन, आज, आज भी budget का दिन रहा है जिसमें नो मोमेंटम हुआ है, कोई खास मोमेंटम नहीं। हाँ, नीचे की साइड में कैंडल भले ही आपको बहुत बड़ी दिख रही हो, लेकिन वो इतना भी कुछ खास मोमेंटम नहीं हुआ था। ठीक है, मॉर्निंग से price action बेयरिश चल रहा था। चार्ट के ऊपर मैं लाइव में आपको बता भी रही थी कि चार्ट के ऊपर पॉजिटिव सेंटिमेंट तो नहीं आ रहा है, पॉजिटिव थिंक, पॉजिटिव चार्ट्स तो नहीं लग रहा है, उसके हिसाब से उसने सेलिंग भी किया। ठीक है, लेकिन कैंडल्स थोड़ी वियर्ड बन रही थी, कैंडल्स इतना सपोर्टिव कैंडल्स नहीं रहा है। सो, आज budget के दिन कुछ नहीं हुआ है, हो सकता है उसका रिएक्ट मार्केट में हम लोगों को कल देखने को मिल जाए। कल देखने को लास्ट उम्मीद रहेगा अभी, क्योंकि इंटरिम budget पे भी जिस दिन budget था उस दिन कुछ हुआ नहीं था, बट उसके नेक्स्ट डे पे मार्केट ने मोमेंटम शो किया था। सो let's see, आज तो कुछ हुआ नहीं है, कल आ, कल अगर होता है तो बहुत बढ़िया रहेगा। nifty बैंक को नीचे की साइड में सपोर्ट लेवल को ब्रेकडाउन करना चाहिए, नहीं करेगा तो फिर रेजिस्टेंस लेवल को निकाल भाई। एंड मार्केट कंसोलिडेट करके ऊपर भी जा रहा है तब भी मार्केट का मोमेंटम इतना प्रॉपर तरीके से नहीं हो रहा है, या तो वो गैप अप खुल जाता है या कुछ वियर्ड चीज़ें करता है या एक दो कैंडल में भाग जाता है सौ दो सौ दो सौ तीन सौ पॉइंट, एंड वहीं पे पूरा दिन भर का पूरा दिन भर का मोमेंटम वहाँ पे ख़त्म हो जाता है। सो बस वो चीज़ें हम लोगों को नहीं चाहिए गाइज, इस तरह से नहीं चाहिए, हम लोगों को प्रॉपर चार्ट चाहिए। अभी वीक का स्टार्टिंग ही हुआ है एंड वीक के वीक के अगर आप कैंडल्स देखोगे तो पहले दो वीक का निगेटिव कैंडल है, डेफिनेटली निगेटिव कैंडल बना है। पहला candle hanging man shooting star, आपका वीक का कैंडल रेड तो दिखा रहा, बट वो भी अच्छे से मोमेंटम नहीं कर रहा है। ठीक है, अभी budget का कल का दिन लास्ट रहेगा, उस दिन पे उम्मीद रहेगा budget के दिन के अगले दिन कुछ मोमेंटम हो जाए तो फिर ठीक है, नहीं होता है तो फिर देखना पड़ेगा रेंज के बाहर जिस दिन निकलेगा ब्रेकआउट करेगा वनडे का, उस दिन पे हम लोगों को एक्सपेक्टेशन कुछ बन सकता है।
चार्ट के ऊपर आपको एक चीज़ सिंपल दिख रही है कि मार्केट कहीं ना कहीं lower low and lower high के पैटर्न में चल रहा है। यहाँ पे मार्केट ने एक हाई लगाया है, उसके नीचे लोअर हाई का फॉर्मेशन हो रहा है, लोअर हाई का फॉर्मेशन हो रहा है एंड प्रीवियस लो भी तोड़ दिया आप तो। प्रीवियस लो भी मार्केट ने तोड़ दिया क्योंकि प्रीवियस हाई नहीं निकाल पा रहा, ठीक है। लेकिन ये सपोर्ट लेवल तोड़ नहीं रहा, 51,200 का सपोर्ट लेवल तोड़ दिया। अभी भी पॉजिटिव में जाके क्लोज किया है क्या? नहीं, अभी भी प्रीवियस हाई को ब्रेक ही नहीं किया है, तो हम कैसे बोल सकते कि पॉजिटिव में जाके क्लोज किया है? वो बात अलग रहेगा कि मार्केट नीचे आके सपोर्ट के पास सपोर्ट बना के ऊपर भागे, तो वो बात अलग है कि चलो भाई अभी सपोर्ट के पास आया है तो यहाँ से ऊपर की साइड में जा सकता है ऐसा करके। लेकिन अभी भी हम लोगों को मार्केट अच्छे सपोर्ट लेवल के पास में देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। अभी भी आप चार्ट के ऊपर देखोगे तो सेल ऑन राइज में ये मार्केट चल रहा है। मार्केट थोड़ा सा यहाँ पे ओपन हुआ, फिर मार्केट नीचे की साइड में गया, ठीक है, फिर मार्केट यहाँ पे नीचे की साइड में गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे गया, अभी यहाँ से फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पे नीचे आके क्लोज किया है। सो लेट्स सी, अभी सपोर्ट सपोर्ट लेवल तो 51,200 के पास है, या फिर यहाँ पे जो ट्वीजर बॉटम बनाया है, ट्वीजर बॉटम यानी कि बॉटम पे ऊपर से मार्केट आता रहता है एंड वहाँ पे पहला कैंडल रेड बनता है और उसके बाद का कैंडल ग्रीन बनता है। दोनों कैंडल लगभग दिखने में सेम रहती है, उनको ट्वीजर बॉटम बोलते हैं। अभी ये जो कैंडल पैटर्न है एंड ये candle pattern bullish candle pattern रहता है। अभी यहाँ पे रेड एंड ग्रीन कैंडल आपको बोथ कैंडल सेम दिख रहा है, ठीक है। सो इन कैंडल्स का जो हाई रहेगा ना वही आपको मार्क कर लेना है, वो कल सपोर्ट की तरह काम करेगा। जैसे कि आप बोलते हो ना कि सपोर्ट लेवल कैसे फाइंड आउट करें, अभी जो पैटर्न बना है ना उसका हाई को हम मार्क कर लेंगे। लगभग मैं इसको मार्क करूंगी 677 के पास, 51,677 के पास मैं इसको मार्क कर लूँगी। अभी यहाँ पे मैंने लाइन को मार्क कर लिया तो ये मेरे लिए कल सपोर्ट के लेवल की तरह वर्क करेगा। अगर ये कल 51,677 का सपोर्ट बनाता है तो ये बाइंग एरिया हो जाएगा। यहाँ से वो वापस अपना प्रीवियस रेजिस्टेंस तक जाने की कोशिश करेगा जो कि 52,400 वगैरह के लेवल के पास में बन सकता है, ठीक है, इसका रेजिस्टेंस लेवल। एंड नीचे की साइड में आना है तो फिर सपोर्ट लेवल को, यही सपोर्ट लेवल को तोड़ दे 51,700। फिर ये जो बुलिश पैटर्न बनाया है Banknifty ने, इस पैटर्न के ऊपर नहीं सस्टेन करेगा तो ये पैटर्न फेल हो जाएगा। ये जो बुलिश पैटर्न बनाया है इसने, ये क्या हो जाएगा, ये पैटर्न सिंपल फेल हो जाएगा, है ना। सो बस वही एक्सपेक्ट कर रहे हैं अभी कि मार्केट को क्या ऊपर की साइड में जाना है तो इस जो पैटर्न बना है इसके हाई के ऊपर रहे, जहाँ उसका हाई सपोर्ट की तरह काम करेगा, उसी हाई के ऊपर रहता है तो उसमें बुलिश सेंटिमेंट हम लोगों को देखने को मिलेंगे। एंड यहाँ पे आके मार्केट का रिटेस्ट होगा तो वो फिर से बुलिश अपसाइड के लिए प्रीवियस रेजिस्टेंस जो हैंगिंग मैन का हाई है, फिर जैसे कि 52,400 के पास में दिखा रहा है, सो वहाँ तक हम उसको फिर वापस से एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इन सिंपल चीज़ में यह मैं आपको बताना चाहती हूँ। बड़ा गैप अप गैप डाउन तो आजकल हो ही नहीं रहा है, मार्केट लगभग सेम रेंज के आसपास ओपनिंग होता है। सो कल भी वैसे एक्सपेक्टेड रहेगा कि कल मार्केट सेम रेंज के आसपास ओपन हो। चलो बात करते हैं nifty की। उससे पहले सबसे रिक्वेस्ट है, लाइक सभी को कर देना है, ठीक है। आपके लाइक से थोड़ा मोटिवेशन मुझे भी मिल जाती है कि नहीं चलो यार लोग भी सपोर्ट कर रहे हैं, मार्केट तो फिलहाल सपोर्ट नहीं कर रहा बट आप लोगों को सपोर्ट कर देना है, ठीक है। अभी nifty 50 का वनडे देखोगे, ये भी कितना थर्ड एकदम चल रहा है, कुछ पसंद नहीं आ रहा है चार्ट। वन वे यहाँ पे जा रहा है बट मज़ा नहीं है, कितना दिन कंसोलिडेशन में लग जाता है, फिर दो दिन रुकता है, एक दिन मोमेंटम करता है, फिर एक दिन रेड कैंडल ने मोमेंटम किया, इतना बढ़िया सा बियरिश इंगल्फिंग का पैटर्न बनाया। आज भी बढ़िया सा हम सॉरी आज भी बढ़िया सा हैंगिंग मैन कैंडल इसने बनाया हुआ है। आज का हैंगिंग मैन कैंडल को भी आप देखोगे तो उसका जो हाई है 24,588 का लेवल, ये अभी बिल्कुल रेजिस्टेंस की तरह रहेगा। 24,588 के लेवल के ऊपर इसको सस्टेन नहीं करना चाहिए, रेजिस्टेंस बनाना चाहिए। नीचे से डेफिनेटली बायर ने यहाँ पे पुश करने का कोशिश किया है, ठीक है, बायर ने यहाँ पे पुश करने का कोशिश किया है। 24,000 साइकोलॉजिकल सपोर्ट लेवल है जहाँ पे बायर्स बैठे हुए हैं, ठीक है, 24,000 एक सपोर्ट लेवल है जहाँ पे बायर्स बैठे हुए हैं। नीचे से पुश करने का कोशिश किया बट हम स्टिल प्रीवियस कैंडल के हाई के ऊपर नहीं जा पाए एंड अभी भी हम बियरिश इंगल्फिंग बियरिश पैटर्न के अंदर में अभी हम nifty में ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। सो nifty का वापस से 24,000 का लेवल एक्सपेक्टेड रह सकता है, twenty four thousand, twenty four thousand का लेवल फिर से nifty में एक्सपेक्टेड रह सकता है कि यहाँ तक ये वापस आए, क्योंकि इसका रिटेस्ट एरिया यहाँ पे है twenty three thousand six hundred seventy seven पे, twenty three three thousand six seventy seven पे nifty का रिटेस्ट एरिया है। यहाँ पे nifty का आप सपोर्ट लेवल फाइंड आउट कर सकते हो, इस एरिया में सपोर्ट लेवल है। सो nifty को भी कहाँ तक मोमेंटम करना चाहिए, लगभग डाउन साइड में अपना जो सपोर्ट लेवल है ना 23,677 वगैरह, वहाँ तक nifty को मोमेंटम करना चाहिए। अभी 24,000 तो एटलीस्ट आ जाए। आज भी nifty को देखोगे आप, देखें, देखेंगे आप लोग तो अभी तक तो यह हायर हाई के पैटर्न में चल रहा था, बट जैसे ही इसने इस दिन हायर हाई बनाया, ठीक है, प्रीवियस हाई के ऊपर हायर हाई बनाया, अब तक हम प्रीवियस लो तोड़ रहे थे क्या नहीं तोड़ रहे थे, अभी हम क्या कर रहे हैं प्रीवियस लो तोड़ रहे हैं। एक सिंपल लाइन ड्रॉ करके मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगी, आपको उससे चीज़ें बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। अभी आप लोग देखोगे यहाँ पे क्या बनाया था, सपोर्ट बनाया था। इस एरिया में nifty ने क्या बनाया था, सपोर्ट बनाया था, यहाँ से ऊपर गया था। यहाँ पे थोड़ा सा जूम करती हूँ मैं तो फिर आपको और बेहतर से चार्ट समझ में आएगा। पहले ही मार्केट ने कंफ्यूज करके रखा है सबको। यहाँ पे देखो सपोर्ट बनाया था, ठीक है, यहाँ पे वापस सपोर्ट बनाया था, यहाँ पे वापस सपोर्ट बनाया था। तो ये लेवल क्या है, ये लेवल सपोर्ट लेवल है, ठीक है, ये लेवल सपोर्ट लेवल है। फिर एक दिन क्या होता है, हम इस सपोर्ट लेवल को तोड़ देते हैं और उसके नीचे गैप डाउन खुल जाते हैं। उसके नीचे गैप डाउन खुलने के बाद हम यहाँ पे गए, रेजिस्टेंस ले लिया, वापस गए, वापस रेजिस्टेंस ले लिया, वापस गए, वापस रेजिस्टेंस ले लिया। फिर हम यहाँ से तगड़ा सा सेलिंग करते हैं। अभी फिर सेम जगह पे आके खड़े हैं, सेम जगह पे आके खड़े हैं कि नहीं खड़े, जो रेजिस्टेंस लेवल है उसी के पास में आके खड़े हैं। अभी यहाँ पे ये थोड़ा सा टाइम पास करेगा, बट कल का सेलिंग प्रेशर अगर और भी अच्छा रहा तो फिर से हम लोगों को twenty four thousand five hundred thirty three का लेवल से फिर से वापस से सेलिंग फाइव हंड्रेड थर्टी थ्री नहीं, twenty four thousand five hundred fifty five के लेवल से फिर हम लोगों को क्या हो सकता है, वापस सेलिंग का प्रेशर देखने को मिल सकता है। किस लेवल से, twenty four thousand five fifty five के लेवल से। इस लेवल पे फिलहाल हम लोगों को नज़र बना के रखने की ज़रूरत है।
अगर 24,555 के लेवल का कंटिन्यूस रेजिस्टेंस लेता रहा तो यहाँ से वापस से सेलिंग आने का चांसेस कल भी बन सकता है। अगर 24,555 के लेवल का ब्रेकआउट कर देता है या यहाँ पे जैसे हैमर कैंडल बन के खड़ी है, मान लो कल ये ब्रेकआउट कर देता है तो फिर रिटेस्ट के बाद में ऊपर की साइड के लिए nifty ठीक रहेगा। रिटेस्ट नहीं भी करता है, रनिंग में भी निकलता है तो रनिंग में एटलीस्ट कोई ऐसी कैंडल हो, होल्डिंग वाली कैंडल जो प्रीवियस कैंडल का लो ब्रेक नहीं कर रही हो, ठीक है, तो फिर ऊपर की साइड के लिए nifty को हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो बस इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो नॉलेज अच्छा लगा है, वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। Balraj Trading Tech का कोई भी प्रीमियम सर्विस, पेड सर्विस नहीं है, कोई पेड ग्रुप नहीं है, पेड courses नहीं है, यह सिर्फ मैं लर्निंग के लिए सिखाती हूँ, ठीक है। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू मैं आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ, हम Sebi Registered नहीं है, ठीक है। सो बस गाइस, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद, राधे राधे।